जो भी हमारे learners हैं वो आज for the first time अगर मुझे या देख रहे हैं मेरा नाम है Kritika Parik मैं अकाडमी पर educator हूँ और May 20 से regularly आपको यहाँ पर पढ़ा रही हूँ और मैं teach करती हूँ NTA UGC NET category में मेरे साथ मैं अकाडमी पर जोड़ने के लिए आप UGC 10 code की help से invite code apply कर सकते हैं Hello जी Good evening वीडियो को एक बच शेयर कर दीजे सभी दोस्त Learners जादा आएंगे जादा मज़ा आएगा सब के साथ questions करने का क्योंकि questions एक number हम करते हैं class में एक number class होनी चाहिए और जादा से जादा students आने चाहिए जल्दी से live watching अपनी बढ़ जानी चाहिए Good evening guys सभी दोस्तों को Lighthouse गुड़ इवनिंग जाकर अंसारी वेरी गुड़ इवनिंग रंजीता जैस्वाल गुड़ इवनिंग मतलब syllabus to syllabus आपका काम होता जाएगा आप लोगों को सिर्फ वीडियो को शेयर करना और लाइव वाचिंग क्लास की बढ़ानी है maximum लोग क्लास को अटेंट करने चाहिए क्योंकि जितना competition बढ़ेगा ना उतना मज़ा आएगा काजल के दुश्रुवात करी जाए है आज शीकम्स की शीरוא से पहले एक बरफ जल्दी से ठमस अब सबकी दरफ से क्यूट इस गूध इवनिंदगूध को सौकर पर त्युल्यक्राइब पर दो जो मुझे मूसली आई जाता है क्यों लाइट आउस क्या जल्दी है लाइट तो आ रही है ना लाइट थोड़ी जाने वाली है जो जल्दी करें करते हैं थोड़ी बात्ची तो करने दीज़ें क्यों कि लिए रेडी क्योंकि पहला सवाल है अर्थक्विक से अर्थक्विक अकर एट एट एज बुकंप कहां आता है हुआ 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 है वीडियो क्वालिटी आप लोगों की एट लीस थ्री सिक्स्टी होनी चाहिए थ्री सिक्स्टी पर आपको क्लियर दिखेगा वीडियो क्वालिटी बढ़ाईए क्लियर ही क्लियर है चलिए तो मैं आंसर इसका बता देती हूँ आपको राइट आंसर होगा ऑप्शन नमबर डी अर्थक्विक अर्थक्विक अर्थके इंटर्नल पार्ट से निकलने वाली क्योंकि सेस्मिक वेव्ज है अब सेस्मिक वेव्ज कैसे निकल सकती है डाइवर्जन प्लेट बाउंडरी मतलब जब दो प्लेट्स ऑपोजिट जाती है एक दूसरे से तब बीच में से सेस्मिक वेव्ज निकल आभी सही है ocean continent plate boundary एक ocean की और एक continent की या तो टकराएगी या दूर जाएगी दोनों ही situations में सेस्मी ग्रेव आती है और transforming boundaries तो shallow earth कोई का ही center होती है तो चारो option correct option number D is all time correct next question mostly question students कहा है मैं clear नहीं दिख रहा है मैं आप से request करूँगे आप video की video quality बढ़ा दें क्योंकि जैसा कि मैं भी देख पा रही हूं मेरी class को तो मुझे clear दिख रहा है इसका मतलब PPT में कोई गलती नहीं है यह आप एक काम कर सकते हैं आप अपने video को यूं horizontal कर सकते हैं इससे यह होगा कि आपके पास में जो questions है उनको आप zoom करके भी देख सकते हैं तो देखो बहुत सही clarity है कोई दिक्कत नहीं है मेरी quality परफेक्ट है चलिए correct answer option number a दोनों ही सही है मतलब significant energy may be released where crystal plate side pass to each other that's why shallow focus earthquake may occur along transforming boundary जब वो एक दूसरे को पास करती है तब मतलब टकराती नहीं है पास नहीं आ रही है दूर नहीं जा रही है बस एक दूसरे के parallel चल रही है यह एक दूसरे को पास कर रही है तो shallow earthquake साथ है अगला assertion and reason जाल रही है पास कर दो दो बादा पर है है तो पन। उसरे कर दोचो प्याशना कर दो कि दो है है तीसरे का आप लोग आंसर दे रहे हैं option number B but the right answer is option number A क्योंकि some type of earthquake waves do not travel through liquid material in earth layer that is why the structure of earth can be understood by observing the passes of earthquake wave through different layer of earth for example S type waves they are liquid so how do we feel like shadow zone we can see here seismic waves not here so we can see that in this place some type of earthquake or molten element so we can say that mental part is molten form in the earth because there is no wave travel and in this place shadow zone so the interior part of the same this is the the option number A the right answer next is the speed of tsunami wave in ocean largely depends on महासागर में सुनामी लहरू की गती काफी हद तक निर्भर करती है करेक्ट आंसर इस ओप्षन नंबर ए ओशियन डैप्थ कभी भी महासागर में सुनामी लहरू की जो गती होती है उसकी सबसे इंपोर्टेंस यह होती है कि वह जितनी जादा डैप्थ में होगी वह उतनी ही फास्ट होगी और वह जितनी जादा कम गहराई पर होगी वह उतनी ही शेलो होगी तो कहीं पर भी डिस्टंस फ्रॉम दी सोर्स ओफ दी वेव यह मैटर नहीं करता है जहां डैप्थ जादा होगी वहाँ पर यह अपनी इंक्रीस करेगी ही डैंसिटी ऑंट से पहरत नहीं पड़ता है डिस्टंस प्रोम मीलच कोई फ़रक नहीं पड़ता है जैब उसके सोर्स से फरक नहीं पड़ रहा है तो मीलच कोई लilar दीना नहीं है कि पानी की लहरों में उससे पानी के अंदर उसे लहरे जन्रेट होती है यह एक जैपानी वर्ड है और इसमें बेसिकली इसकी डैप्थ पे ही यह सबसे ज़्यादा डिपेंड करता है ओके नेक्स्ट है दा सुनामी इंपाक्ट ऑफ सुनामी इस लेस ओवर दी ओशियन और नियर दी कोस्ट बिकॉस्ट सुनामी का जो प्रभाव होता है वो समुद्र पर कम और तट के पास में ज़्यादा पड़ता है इसका क्या कारण है क्या क्या है सही जवाब होगा ओनली ऑप्शन नमबर टू देखिए इंपक्ट ऑफ सुनामी यह बोला जा रहा है कि इसका जो असर होता है वो जहां यह जनरेट हो रही है जहां पर इसकी डैप्ट ज्यादा है जहां पर इसकी देखा जैतो स्पीड भी ज्यादा होती है वहां इसका है कि यह कितनी गहराई से आ रही है तो जब इसकी गहराई होती है तो इसकी स्पीड फास्ट होती है लेकिन जैसे जैसे इसकी गहराई कम होती जाती है तो क्या होने लगता है यह रिडियूज होने लगती है और स्पीड डाउन होने लगती है जिसकी विजह से अपने आसप है वो चाहे कितनी ही सफेदी देने का क्लेम करें यहां पर सुनामी से उसका कोई कनेक्शन नहीं हो सकता तो टाइड और नॉट पावर्फुल नियर दी कोस्ट ऐस इन ओपन ओशिया यह एक अलगी स्टेटमेंट है जिसको यहां पर जबरदस्ती घुसाया जा रहा था लेकिन हमने उसको निकाल दिया है क्योंकि इसका कोई कनेक्शन नहीं हो सकता सेस्मिक फोर्स और एपसेंट नियर गोस्ट क्यों भाई ओस का मतलब होता है कि वह कॉंटिनेंट और ओशियन की स्टार्टिंग पॉइंट है इसका मतलब होता है बहुत बड़ा प्लेट मार्जिन कंसिडर दा फॉलोविंग स्टेटमेंट सही जवाब आप्चन नमबर थी क्योंकि मैंने साफ आपको पताया था टाइड्स का कोई लेना देना नहीं है तो टाइड्स और सुनामी यह कभी आपस में मिल नहीं सकते हैं सब्सक्राइड नहीं हो सकता तो दूसरा गलत है पहला सुनामी ग्रोइन हाइट वें रीच टुदा शेलोर वाटर मोस्तुनामी एपन पैसफिक रिंग फायर काई एटी पर सुनामी जो है वो पैसफिक रिंग फायर में आती है क्योंकि वहां पर एक्टिव करें करते हैं सही जवाब है option number c only all three गलत सही जवाब होगा सिर्फ और सिर्फ option number यहां पर सबसे पहले हम consider करें the speed of wave in the ocean depends upon the depth of the water यहां तक सही था it is more in the shallow water than in the deep ocean यहां पर क्या लिखा है कि पानी की जो लहरों की जो गती होती है वो क्या है गहरे स्तमुद्र के तुलना में उथले पानी में अधिक होती है guys एक तो होती है speed ठीक है और एक होती है height तो यहां प होगी तो speed obviously deep water में ज्यादा होगी shallow water में कम होगी इसको मैं आपको एक example के तुरू समझा सकती हो आपने एक ocean moments होता है ocean water जो होता है उसके moments होते हैं उसमें हम तीन moments को शामिल करते हैं एक आते हैं आपके ocean waves एक आती है ocean currents और एक आते हैं आपके tides अब देखिए waves and currents जो है ocean में चलने वाली horizontal activity है जिससे हम कह सकते हैं कि horizontal moment है जबकि tides जो है vertical moment है अब currents के अब हम बात करते हैं तो currents को भी आके चलके हम classify कर देते हैं तीन चीज़ों में कौन-कौन सी currents आपके currents stream and drift अब difference क्या है current में stream में drift में generally current को एक इमाना जाता है कि current अपनी एक speed में चलती है drift में यह होता है कि उसके गहराई बहुत जादा होती है इसलिए उसकी speed बढ़ जाती है अब बात या आती है कि drift का मतलब क्या drift चाप example लें कि जो gulf stream है लेबरडार के पास में आके greenland से मिलती है उसके बाद में वो east की दरफ movement करती है और telegraphic plateau के पास में आकर के उसको हम North Atlantic drift का नाम दे देते हैं गल्फ stream ही आगे चलके North Atlantic drift बन रही है North Atlantic drift उसको हमने क्यों कहा इसलिए कहा क्योंकि जैसे जैसे वो टेलिग्राफिक plateau के पास में जाती है उसकी जो depth थी जैसे जब वो गल्फ stream थी तो उसकी depth 150 मीटर से भी जादा की थी लेकिन जैसे वो टेलिग्राफिक पठार के पास में जाती है जिस वज़े से उसकी speed कम हो जाती है और कम होने की वज़े से वो अपनी गती को भी धीरे कर लेती है और आगे चलके उसकी अलग-अलग शाखाएं बढ़ जाती है तो drift ना मतलब यह होता है कि जैसे रोड पे एक बाइक की जितनी speed है उतनी speed में ट्रक नहीं चल सकत अब इसी same concept को आपको ocean water पे लगा के देखना है ocean water में आप ही मानिए कि यह अपनी एक water body है ठीक है और इस water body में देखिए चलिए तो मानिए कि इस water body में इस particular place पे यहां पर आपके सुनामी आ रही है तो देखेंगे कि यहां से लेके यहां तक जैसे जैसे आप अब यहां प ठीक है यह है आपका 30 चेत्र अब देखेंगे तो यह तो complete पानी है तो यहां पर क्या है depth जादा है high depth है high depth है अब आप देखेंगे कि जहां पर depth जादा होगी इसकी speed fast होगी फिर थोड़ी दूर पर जाएंगे depth क्या हो जाएगी medium हो जाएगी medium depth होगी speed थोड़ी से कम हो जाएगी और फिर जैसे ही यह near the coast पहुचेगी तो इसकी जो depth होगी वो क्या हो जाएगी low हो जाएगी इस वज़े से इसकी speed बिल्कुल down हो जाएगी तो tsunami में जितनी जादा depth होगी उसकी जो speed होगी वो उतनी ही जादा होगी और जो wavelength होगी वो उतनी ही कम होगी ठीक है wavelength उतनी ही कम होगी wavelength कम होगी अब जैसे ही speed जो है speed अगर कम होगी तो comparatively जो wavelength है वो क्या हो जाएगी जादा हो जाएगी इसी वज़े से तो tsunami तटके पास में आके नुकसान पहुचाती क्योंकि इसकी wavelength बढ़ जाती है यहाँ पे उसकी height जादा नहीं होती है क्योंकि एक कुछ इस speed से चलती है तटके पास में इसी हो जाती है तो इनकी wavelength बढ़ जाती है अब यहाँ पे देखेंगे the speed of wave in the ocean depends upon the depth of the water completely true है it is more in the shallow water than in the ocean deeps opposite है it is more in the ocean deeps than in the shallow water तो पहला गलत दूसरा as a result of this the impact of tsunamis less over the ocean and more near the coast whether they are large scale devastation क्योंकि wavelength जहाँ speed जादा होती है वहाँ कम होती है जहाँ speed कम होती है वहाँ wavelength जादा होती है जादा wavelength result है जादा destruction का तीसरा है over deep water tsunami has a very short wavelength and large wavelength मतलब गहरे पानी के उपर tsunami की लहर लंबाई बहुत कम और तरंग उचाई बढ़ी होती है उल्टा है tsunami की लहर लंबाई तो जादा होती है मतलब यह कुछ ऐसे तो तेज़ चलती है क्योंकि speed जादा है उचाई कम होती है तो c correct माना जाएगा पूझा स्पैम ना करें प्लीज मैं नेट की कोई बुक बताईए बिलकुल मैं बता दूंगी पूझा मैं यहां पर आप लगों के लिए ही classes ले रहे हूं बट अगर कोई concept समझा रहे हूं तो इसको समझें किताब की अगर मैं बात करूं आपको एक किताब पढ़नी है या complete notes पढ़ आप यहां पर देख जाएगा अच्छा अब हम चलते हैं हमारी question पर consider the following statement surface ocean currents are driven mainly by tectonic movement in the ocean depth strongest tsunami in the world are produced by consistent unidirectional wind movement during high tides झाल यहां बशना ही बादाएब कर दो आपको नहां अगर है जाइएग झाल प्रतित्व एर ओना प्रवा करने लिए हूँपको भी कर दो व्माहाईग कर दो ओड तो यहां आखको पदेएगे कर दो इंगा यहां में बगश्वा़ाईषब लोगा बताइए अंसर क्या होगा सही जवाब है d very good none of these कोई भी नहीं क्योंकि यहां पर आप देखेंगे surface ocean currents driven by mainly tectonic movement in ocean depths obviously not यह जो movements होते हैं यह due to changes in temperature, changes in density of ocean water and mainly its gravity for example equator के पास equator का जो पानी है वहां पर temperature जाधा होने की वज़े से यह माल लेज़े कि वहां का water level होता है तो वह किस तरफ moment करता है जहां lower water level होता है तो इसी वज़े से currents का जो flow होता है वह equator to north and south की तरफ चलता है the high tides मैंने बोला थाना high tides tides का फोई लिना देना नहीं है तो यहां पर दूसरा भी गलत है ऐसा नहीं होता है correct answer और option number D अगला है fold mountain से related बताए mountain buildings अब आपके questions है के तो करे लो अ přाफ करे बताब आपके सबड़ा कर दो यह दो परूब आजसे शोस्टाब कर दो नहीं है आपके टैसे दो है कर दो मैंने आपके सबस्टाब गलता है सही जवाब option number D all of these यह सारे ही factors सही है increase load of overlying rocks flow movement in the mantle and magnetic illustration in the crust क्योंकि magnetic illustration होता है इसी की वज़े से waves active होती है और उनी की वज़े से tectonically movement होता है next है with reference to fold mountain consider the following statement वलित परवतों के संदर्व में निम्न कत्नों पर विचार कीजे सही जवाब है option number B हमसे पूछा गया था which above is our incorrect guys आप लोगों ने shared correct obviously mind में रहा होगा which of the following is correct but the demand of question was which of the above is our incorrect incorrect है D यूराल माउंटें वरेफॉर में doing the फाउंड इन फोल्ड मांटेन वलित पर्वतों में अवसाधी चट शेलो की अधिक मूटाई क्यों पाई जाती है हुआ हुआ है हुआ है C answer होगा due to accumulation of sediments in a geosync line आपको कोबर की थियोरी आदोगी जो उन्हें हिमाले से रिलेटेड थी थी कि टैथिस सी के जो सेडिमेंट्स है सारी जो मांटेंस की सेडिमेंट्स है वो टैथिस सी में जमा हुए है और उनसे इसका निर्माण हुआ है तो यह एक बेसिकली geosync line theory है कि वलित परवतों में अउसादों की चटाने की क्यों पाई जाती है क्योंकि regularly अउसादों का जमाव होने की वज़े से accumulation हो जाता है सेडिमेंट्स का और उसी वज़े से यह रीजन माना गया है C is the right answer अगला है which of the following are example of fold mountain correct answer है option number C all of the above are correct fold mountains पूछा गया है तो दोस्तों fold mountains के अगर category बनाई जाए तो इसको देख सकते हैं कि एक तो आते हैं बिल्कुल प्राचीन एक मध्ध है और एक बिल्कुल नए तो अगर हिमाले की बात की जाए कि इंडिया में हिमालिया और आलपस यूरोप में ये दोनों ही यंग fold mountain है और यंग fold mountain की विशेशता ये होती है कि उनकी जो peak होती है ठीक है वो बहुत ज़्यादा conical होती है तो conical peak के साथ में ये यंग fold mountain है application in North America and Ural in Russia ये क्या है ये rounded fold mountain है जिनका elevation automatically बहुत कम है इनकी उचाई कम है जैसे हिमाले की तो दुनिया में सबसे ज़ादा हुचाई है लेकिन जो application and Ural है इनकी height comparatively कम है बात करते हैं अरावली की तो अरावली दुनिया के सबसे प्राचीन परवतों में इसकी गिंती करी जाती है जोकि most old fold mountain है और आज की date में ये एक अवसिस्ट परवत बनके रह गया है क्योंकि इसका हद मात्रा में erosion हो चुका है तो C is the right answer अगला है Which of the following are the silent features of fold mountain? अगला है क्या आंसर होगा विच सेलेक्ट दी करेक्ट आंसर यूजिंग दी कोड गाइज राइट आंसर इस ऑप्शन नंबर डी आपको बताया गया था कि सही बताए इनमें से कोई भी नहीं मतलब सारे ही गलत हैं गलत ऐसे हैं पहला अगर बात करें यार लीस्ट लाइकली तो हैव उसे कहते है हम हिमाले माउंट एवरेस्ट 8,850 मीटर की जिसकी हाइट है उसकी एक अच्छी कॉनिकल पीक्स है इवन हिमाले की मोस्टली जितनी भी चोटिया है सभी की कॉनिकल पीक्स है तो इस वज़े से पहला स्टेट्वेंट अपना गलत हो जाता है यार क्रियेटेड वर्टिकली वो सेपरेट हो जाता है उससे रिफ्ट वैली बनती है तो दूसरा भी गलत है तीसरा थे मस्ट भी असोसियेटेड विद वॉलकेन इसम इधर फ्रॉम दी मांटेन कोर और इट्स विसीनिटी अगर हम बात करें तो हो सकता है कि जैसे कि आपके रॉकी मांटेन है या मालीजी की हिमाले मांटेन है ओल्दो हिमाले मांटेन में ऐसा कुछ पता नहीं चलाएगी यहां पर वॉलकेनिक इरॉप्षन है या नहीं चली हम एक्जामपल ले लेते हैं अरावली का अरावली दुनिया का सबसे ओल्ड ओल्ड मांटेन है लेकिन आज तक यहां पर कि इसी भी तरीके के वालकेनिक इरूप्शन के साक्षिन नहीं मिले हैं तो ऐसा भी जरूरी नहीं है तो तीसरा भी गलत सही जवाब only option number D next step block mountain are created when block परवत तक कब बनते हैं झाल कर दो बनदाय नहीं तर दो आपके कर दो दो एक आजा हैं झाल के लिव चका के दोल फसी जवा ज़ाब झाल को झाल को अचल हैं करेक्ट अभी बैने बताय bene था कि लार्ज अरियस ब्रोकन डिस्पर्डट वर्टिकली विर्टिकली डिस पार्ट हो जाता है तो इससे क्या बनता है जो आपलिफ्ट जिसे हम कहते हैं जै को यहपलिफ्ट ब्लॉक को होता है और जो downward block होता है उसे हम hurts and graban उसे हम graban कहता है अगर हम बात करते हैं downward erosion of high plateau reason उच पटारी छेतर का नीचे की और अपरदन तो इसे तो हम इसको दो तरह के process होते हैं उमजन और निमजन तो इसको हम कहते हैं निमजित होना tectonic plates convergent and displace each other marginally एक दूसरे के उपर आंशिक रूप से अभिशरन और विस्थापन करना convergent and divergent का process है और जो अलमों की गतिविदी के अगर बात करते हैं तो जिसमें दो प्लेटें इंग्डूसरे से opposite direction में मूव करती है नीचे से मैगमा बाहर आता है और वालकेनों बनता है for example Mount Kilimanzaro in Africa, Mount Fuseyama in Japan ये उसका example है B is the right answer अगला tectonic plateaus are formed due to earth movement that causes uplift which of the following are tectonic plateaus found on earth बताईए कौन-कौन से प्रत्विवर पाये जाने वाले विवर्तनी की पठार है जिनका निर्माण विवर्तनी की गतिविदी से हुआ है सही जवाब है option number D जितने भी आप प्लैटू बने है majorly वह किस से बने हैं टेक्टॉनिक मुवमेंट्स की वज़े से बनते हैं चाहे वह मेसेटा उ सेंट्रल इबेरिया हो या जर्मनी का हर्ड्स हो तिबतियन प्लैटू हो या फिर बॉलिवियन प्लैटू हो तो इसका बिसिकली निर्मान कंसोलिडिशन ऑफ लावा की विज़े से भी हो सकता है तो सेडिमेंट्स के जमाव की विज़े से भी हो सकता है तो D is the right answer majorly जो प्लैटू बनते हैं क्योंकि प्लैटू एक ठोस चटान होती है और हाइलेंड होता है अपने आप में ये एक तो इसके पीछे इसे reason mainly volcanic activity मानी जाती है mainly और reason हो सकते हैं but major reason is volcanic activity या बेसाल्ट का आना क्योंकि तभी तो volcanic activity हो रही है उससे बेसाल्ट बाहर आ रहा है पतला लावा निकलता है और वो जमता है next है in humid highland several dissected plateaus like Scottish highland are found which of the force are responsible for the formation of such dissected plateaus और ये वीज़ कर दो के वीज जहाया है यहां पर देखिए सबसे पहले तो बोला जा रहा है है कि वह हाइलेंड्स हैं जो कि हुमिड है अपने नेचर में डिसेक्टेड प्लेटूस वह होते हैं जो एक्स्टर्नल एक्टविटीज की वजए से चोटे-चोटे बढ HOLY जाती है और हार्ड रॉक होती है वहा पर रिमेवने में अपने अस पास THE Environment में तो वह डिसक्टेड प्ली प्लथो वह प्लेटू के कहते है जो मैं ली एक्सटर्णल एक्टविटीज की वजह से वाइशन हो मैं इस्सें पल्लेटन का फॉर्मेशन या फिर abrasion by wind, ये तीनों ही responsible हैं. Next है, lakes are among the most varied feature of the earth surface. In which of the following ways can lake be formant? All of the above, tectonic movements की विज़े से भी हो सकता है, glacier activity, volcanic activity and river deposition. Jilo के निर्मान के लिए, जैसे tectonic movements है, glacier activity, उसकी विज़े से आपके pet nostril lake बनती है, volcanic activity से आपके crater lakes बनती है, river deposition उसकी विज़े से आपके oxpo lakes बनती है, ये सारी आपके किसके example है, मतलब कि जो river का निर्मान है, वो कैसे भी हो सकता है? हाँ, pet nostril जील होती है, जो की beach-beach में बन जाती है, और ये बहुत सारी बनती है, जिन्हें दूर से देखने पर ये जील माला भी इने कहा जाता है, जील माला इक इसका एक अच्छा example है, अमेरिका की, USA की जो great lake है, वो भी इसका एक अच्छा example है, और उस बो लेक मैंने आपको बताया ही है, next है, with reference to lake, consider the following statement, जीलो के संधर्व में निम्दलिखित कत्नों पर विचार करें, जीलो के संधर्व में निम्दलिखित कत्नों पर विचार करें, जीलो के संधर्व में निम्दलिखित करें, only one and be, lakes are the temporary features of the earth crust, क्योंकि ये बनी भी जाती है और ये बिगाडी भी जाती है, ये किसकी वेज़े से बन रही है, ये जनरल अगर देखा जाये तो draining की वेज़े से ये बन रही है, या जो activities हो रही है, permanent features के अंदर तो हमारे continents and oceans आ रहे है, continents आ गए, mountains आ गए, ये सब हमारे permanent feature है, crust के जो दो permanent feature है, continents, continents and mountains, ये permanent feature है, इसके बाद में lakes आपके बन रही है, या फिर flood plains बन रहे है, delta बन रहे है, या V-shaped valley बन रही है, नदियां बन रही है, या फिर आपके cast reasons बन रहे हैं, ये सारे temporary feature है, क्यों, sorry, temporary feature है, इस वज़े से क्योंकि इनके पीछे कोई particular reason responsible है, permanent feature का मतलब तो यह हुग है, कि वो तथास तूसको तो वर्दान बिला हुआ है, कि तुम थे हो और रहोगे, lakes permanent नहीं है, temporary features हैं, दूसरा, most saline lakes are the result of inland drainage and subsequent evaporation of their water, obviously, जितना ज्यादा मात्रा में evaporation होगा, जो fresh water का content है, उड़ता जाएगा, और जो water की density है, वो बढ़ती जाएगी, थर्ड है, intersitally most lakes in the world are saline, no, there are mostly lakes in the world are fresh water lake, saline comparatively come है, fresh water lake comparatively ज़्यादा है, majorly, next है, lakes are enclosed bodies of water sometime connected to a river over other water body, which of the following purpose is our subbed by lake? सही जवाब है, option number D, helps to regulate the flow of a river, during heavy rainfall, it prevents flooding, बारिश के दौरान ये बाड को रोकती है, और सूखे के दौरान ये जल के flow को बढ़ती है, balance का काम करती है, which of the following factors add the weathering of rock, निम्द में से कौन से कारफ चटान की अपक्षय में सहायता करते हैं? झाल के अपक्षय में सहायता करते हैं, करेक्ट आंसर होगा, option number D, weathering का मतलब होता है, कोई भी एक चटान है, वो अपनी ही जगे के उपर, अलग-अलग blocks में तूट गई है, मतलब उसको किसे ने touch नहीं किया है, बस वो तूट गई है, इसकी वज़े से क्या हो रहा है, intense heating during the day and rapid cooling at the night, इसे हम कहते हैं physical weathering, और इसको majorly इसको कहा जाता है, यह आपका जो particular है, इसमें होता यह है कि, dunal range desert region की high होती है, dunal range का मतलब होता है, एक दिन का maximum temperature, और उसी दिन का minimum temperature के बीच का gap, तो माली जी कि desert region में, दिन का temperature चला गया, 40 degree Celsius, और night पे वो temperature आ जाता है, 30 degree Celsius, तो 30 degree है 25 degree, तो 15 degree का difference आ गया, इसका मतलब 15 degree dunal range है, तो यह अपने आप में high रहे, तो दिन में excess heating की वज़े से, वो गर्म हो जाता है, और रात में excess temperature डाउन जाने के चकर में, या radiation के चकर में, वो ठंडा हो जाता है, तो consistently heating and cooling, heating, cooling की वज़े से, वो चटान में cracks पढ़ जाता है, और उसी crack की वज़े से, वो तूट जाती है, pore pressure of water spreading into rocks, जब पानी rocks में जाता है, तो जब पानी ठंडा होता है या जमता है, आपको पता है कि पानी 4 degrees Celsius पे आके, अपनी highest density पे होता है, तो पानी अपना अकार बढ़ा लेता है, तो वो चटान को भी थोड़ा सा spread कर देता है, बढ़ा देता है, दिन में फिर पानी पिगला, फिर रात को जमा, फिर पानी ने अपना दाब बढ़ा दिया, तो ऐसे जब regularly प्रोसेश चलता रहता, तो पानी क्या करता है, extend करता करता है, उस चटान को vertically टुकडों में कार देता है, ये आपको majorly frost region में देखने को मिलेगा, फिर आपके आती है, throwing of rock, चटानों का पिगलना, मतलब एक्सेस मेल्टिंग की वज़े से, तो यही सभी चीजें आपके साहेता करते हैं, majorly, जिसे अपन कह सकता है, आपके physical weathering में, next, which of the following force affect the process of physical weathering of rock? कर दो कर दो कर दो, C, D is the right answer, poor water pressure, temperature changes and gravitational forces तीनों ही इस पर responsible है, जैसे कि किसी gravitational forces का मतलब है overburden का हो जाना, main इसका reason है, overburden pressure हो गया, load हो गया या sharing stress, तीन mainly responsible reason होता है next step, which of the following process contribute to the enrichment of minerals in rock निंदलिखित में से कौन सी प्रक्रिया चटानों में खनीजों के समवर्धन में योगदान करती है correct है, option number C, A and B, weathering of rocks, and erosional and depositional actions of weaver क्योंकि जो खनीजों का समवर्धन हो रहा है erosional and depositional activities की वज़े से ही majorly जो sedimentary rocks हों का formation होता है weathering की वज़े से ही erosion होता है तो basically दोनों ही जो denudation का process है उसे हम इसके लिए responsible ही तहरा सकते है next है, how is the phenomenon of weathering important for us अपक्षय की परिगटना हमारे लिए किस प्रकार महत्वकून है झाल सकते है आल आप दी अबोब अबिसली ये स्वाइल की फॉर्मिशन में रहती है क्योंकि चट्टानों को बारीकणों में तोड़ करके स्वाइल का निर्मान इससे होता है अबिसली ङूदिग है क्या आप अब Dlatego anप इससे ही होता है क्या काम फ Norwegτηा, ये नיע कि विस्ट कोुट केसखआकर आपक होगै जारे भीयुशन में जापन ए बुटे स्वाइल का Aतप मुनकि ये विर स्सक्राइब हूरिव का शॉड को पांबिसली सत्य है करे थास्या है कर दो कर दो कर दो कर दो very good Tannushree Chattopadhyay D all are incorrect सारे ही incorrect है क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले यह word हम समझेगे कि soil creeping क्या होती है और soil का flow क्या होता है soil creep का मतलब होता है slow movement तो यहाँ पे soil creep is fast continuous movement of soil downhill scope तो यह slow movement होता है तो fast आगया तो गलत है soil flow over soly function is a slow No, it is the fast movement यह fast movement होता है So, यह गलत हो गया In soil creep, soil act as a liquid and hence it creep fast Obviously not creep slow जब अहाँ पर आप हिंदी में भी देखेंगे तो रेंगने का मतलब होता है slow speed से चलना, कच्छुए की चाल चलना साप कैसे चलता है, रेंगता है दिरे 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 यच्क च्टिरख नरागि दिरे दिरे ले दो से उ weet यह भी यह मतलब होगग लगी होगी uh om कि राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी एक्सफ्लोईएशन का मतलब होता है पीलिंग ऑफ रॉप रेयर बिकॉज ऑफ वेधरिंग प्रोसेश जैसे इसको हम एक एक्जाम्पल ले सकते हैं लाइका ओनियन तो जैसा कि आप देखते हैं कि ओनियन जो होता है ओनियन की एक तो कॉलीफ्लावर इसके एक एक्जाम्पल ले सकता है लेयर उसके पत्ते हटाते जाएंगे हटाते जाएंगे एंड बे वही खतम हो जाएगी तो वैसे ही माल लीजिए कि कोई पर्टिग्लर चटान है उस चटान पे उस रॉक के ऊपर अगर डायरेक्ली सनलाइट आ रही है त आउटर लेयर क्योंकि क्या हो जाती है गर्म हो जाती है गर्म होने की वज़े से वह तूट जाती है तो आउटर लेयर कतम हो गई तो इसकी एक लेयर निकल गई अब लेकिन जो अंदर की लेयर थी वह कंप्लीटली अंजान है कि बाहर क्या हो रहा है क्योंकि बाहर की लेयर ठंडी हो रहे, गरम हो रहे, ठंडी हो रहे, वो टूट गई, अब जैसे ही वो टूटी, तो जो अंदर की layer थी, मतलब जो second layer थी, अब वो first layer बन चुकी है, अब sun की raise उसके उपर आएगी, फिर एक time आएगा कि ये भी ठंडी गरम, ठंडी गरम होगी, तूट जाएगी, then फिर 3rd layer की बारी आएगी फिर 4th layer की बारी आगी ऐसे करते करते चट्टान प्याज की परतों की तरह तूटती जाएगी खुलती जाएगी और तूटती जाएगी और इसी को हम exploration कहेंगे ओके तो यह होगे अपना correct answer तो thank you very much आज की class के लिए आज की class के लिए तना ही अब हम हमारा आज हो चुका है day 6 और 25 questions एक दिन के अनुसार हम कर चुके हैं आज 150 out of 500 ठीक है तो जो 350 questions remaining है वह आपको इनी class में विलेंगे कल हमारी class होगी शाम को 3 बजे 3 पीम पर इसी channel पर और उसके बाद में class होगी चार बजे तो अगर मेरे साथ में classes लेना चाहते हैं और आपने अभी तक आप डाउनलोड नहीं किया रहा है देखो एक यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब करें लो फ्री है लेकिर अनकाडमी के लर्णिंग आपको भी डाउनलोड कर लो कि वो भी फ्री है उसमें आपको options आजाएंगे अपनी classes के लेकिन आपको एक काम और करना है आपको मेरी profile को भी सर्च करना है क्रितिका पारिक के नाम से सर्च करेंगे और आज और कलो के लिए सब्सक्रिप्शन लेने के लिए वीडियो के दिस्क्रिप्शन में भी लिंक है आप वहां से इसको फॉलो कर सकते हैं ठीक है so thank you very much मिलते हैं अब आपसे हम कल की class में have a nice day guys take care bye bye unacademy का telegram follow कर लिजे unacademy using net english और अगर चैनल पर first time आया है तो subscribe करके बल आइकन दबा लिजे वीडियो को like and share कर दीजे thank you good night you